जय श्री राधे कृष्ण। साथियों, आज दर्शन करते हैं Krishna Mandapam के। ये तमिलनाडु में कांचीपुरम में, कांचीपुरम जिला है, उसमें महाबलीपुरम में कोरोमंडल तट पर Krishna Mandapam गंगा अवतरण दृश्य के साथ ही चट्टानी पहाड़ी पर बनाया गया है। महाबलीपुरम का इतिहास 2000 से भी ज़्यादा वर्ष पुराना है। यह पुराना बंदरगाह था और संपन्न था। Krishna Mandapam एक चट्टान पर वास्तुकला का अद्भुत नमूना है। यहाँ गोवर्धनधारी श्री कृष्ण का अद्भुत रूप दिखाया गया है। यह स्थान भी उन्नीस सौ चौरासी से यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। ये पत्थर पर पल्लव काल की सातवीं शताब्दी की वास्तुकला है। पल्लव वैसे शैव थे, लेकिन उन्होंने वैष्णव मंदिर भी बनाए। पहले Krishna Mandapam खुली चट्टान पर था, बाद में Vijayanagar शासकों ने सोलहवीं शताब्दी में इसका मंडप तैयार करवाया। यहाँ भगवान श्री कृष्ण बाएं हाथ से गोवर्धन पर्वत उठाते दिखाए गए हैं, साथ में राधा जी हैं। भगवान श्री कृष्ण ने Indra की पूजा बंद करवाई, तब Indra ने Mathura में भारी वर्षा की और इस दृश्य में भगवान ने गोवर्धन पर्वत उठाकर सब ग्रामवासियों को आंधी तूफान से बचाया। भगवान कृष्ण का दायां हाथ वरद मुद्रा में है। पाषाण स्तंभों पर बना मंडप उनतीस फीट लंबा, बारह फीट ऊंचा है और स्तंभों के ऊपर कमल के फूलों की सजावट है, नीचे सिंह बनाए गए हैं। चट्टान पर जो दृश्य उकेरा गया है उसमें यथार्थवादी ग्रामीण चित्रण है। लोग पहाड़ के नीचे अपने पशुओं के साथ शरण ले रहे हैं। एक वृद्ध अपने कंधे पर बच्चा उठाए हुए है। एक स्त्री ने सिर पर पानी की मटकी रखी हुई है।
एक के सिर पर घास की पोटली है। एक व्यक्ति गाय धो रहा है। एक बड़ा बैल भी इस पैनल में है। भगवान श्री कृष्ण के संरक्षण में मानव और पशु सभी निश्चिंत दिखाई दे रहे हैं। श्रीमद् भागवत की कथाएँ, श्री कृष्ण लीलाएँ भारत में छठी सातवीं शताब्दी में भी इतनी ही प्रसिद्ध थी जितनी आज हैं। और पाषाण पर इन कथाओं को उस समय सजीव रूप से उकेरा गया। यह उन बनाने वालों वाले लोगों की आस्था, कुशलता और प्रवीणता दिखाता है। साथियों, ऐसे ही दिव्य स्थानों की दिव्य जानकारी के लिए please like, share and subscribe this channel. जय श्री राधे कृष्ण।